कैसे हो दोस्तों? तो भाई आज हम लोग बात करेंगे कि अगर आपको अपने विंडोज़ पीसी में यानी कि Windows 10 या 11 में Vmware को इंस्टॉल करना है तो आप कैसे करोगे। तो बहुत आसान तरीका है, इसलिए टाइम वेस्ट नहीं करते और सीधे कंटेंट पे चलते हैं। सो गाइस, सबसे पहले तो हम लोगों को Vmware डाउनलोड करना होगा। तो कोई भी आप ब्राउजर एक खोल लीजिए और उसके बाद यहाँ गूगल में हम लोग सर्च करेंगे Download Vmware। तो यहाँ पे दो चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, एक VMware Workstation Player मिलेगा और एक VMware Workstation Pro मिलेगा। तो प्रो वाले से हम लोगों को कोई मतलब नहीं है, हम लोगों को ये खोलना है। ओपन करते हैं इसको, नीचे स्क्रॉल करके आएंगे और यहाँ पे विंडोज़ के लिए भी दिया है और लिनक्स के लिए भी दिया है। तो विंडोज़ वाला हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं। यहाँ से डाउनलोड होगा, करीब छः सौ एम बी का फाइल है। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है इसलिए मैं इसको कट कर दे रहा हूँ। और अब इंस्टॉलेशन का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे मैंने रखा हुआ डाउनलोड करके। एक चीज़ इसको इंस्टॉल करने से पहले आपको करनी होगी कि यहाँ से आपको कंट्रोल पैनल खोलना है। यहाँ पे कंट्रोल पैनल हम लोग सर्च करेंगे, यहाँ से ओपन करेंगे और यहाँ पे अनइंस्टॉल ए प्रोग्राम पे क्लिक करेंगे और ये जो दिया हुआ है टर्न विंडोज़ फीचर्स ऑन और ऑफ, इस पर क्लिक करेंगे तो ये चीज़ें ये पॉपअप आएगा। यहाँ पे आप डायरेक्टली अगर विंडोज़ फीचर्स लिखोगे तो भी ये चीज़ आ जाएगा, तो वहाँ से भी ओपन कर सकते हो, इतना अंदर आने की जरूरत नहीं है। सो, यहाँ पे आ, हम लोगों को ये विंडोज़ हाइपरवाइजर प्लेटफॉर्म जो है इसको इनेबल करना है। तो यहाँ पे आपको टिक करना होगा और यहाँ से हम लोग ओके करेंगे। लेकिन यहाँ पे अगर टिक करके ओके करेंगे तो आपको सिस्टम रीस्टार्ट करना पड़ेगा। तो इसका एक और तरीका है, यहाँ से अगर हम लोग नहीं करते हैं, कट कर देते हैं और Vmware को इंस्टॉल करना शुरू करते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे, यहाँ टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पे वही चीज़ दे रहा है कि install Windows hypervisor platform automatically. तो यहाँ से अगर हम लोग करेंगे ना तो आ, हमें सिस्टम रीस्टार्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर वहाँ से करते तो सिस्टम रीस्टार्ट करना पड़ता है। यहाँ से दोनों काम एक साथ हो जाएगा, हाइपरवाइजर भी इंस्टॉल हो जाएगा और Vmware भी इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग टिक कर देते हैं और यहाँ नेक्स्ट करते हैं और ऊपर वाले को टिक करने की जरूरत नहीं, यहाँ पे जो कीबोर्ड वाला दे रहा है बस इसी को रहने देना है। और यहाँ पर लोग नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे ऊपर वाला तो सही है, अपडेट के लिए है, लेकिन नीचे वाला आप चाहो तो हटा सकते हो, नहीं भी हटाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट कर देंगे और ये दोनों भी ठीक है, यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ से हम लोग इंस्टॉल पे क्लिक करके इंस्टॉल करना शुरू कर देंगे। यहाँ से बस फिनिश कर देना है। तो ये हमारा VMware Workstation Player जो है वो इंस्टॉल हो गया है। यहाँ से आपको ओपन करना है और ये है हमारा, यहाँ पे आप इसको मैक्सिमाइज कर सकते हो। तो आगे के वीडियो आएंगे जिसमें मैं बताऊंगा कि कैसे इसमें आपको वर्चुअल मशीन्स वगैरह बनाने हैं। ये वीडियो बस इतना ही था कि Vmware को कैसे इंस्टॉल करना है। सो गाइस, इस तरह से आप अपने विंडोज़ पीसी में Vmware को इंस्टॉल कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, कुछ पूछना चाहते हो आप तो नीचे कमेंट करना, मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। और दोस्तों अगर आपको कंप्यूटर साइंस और इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ये चीज़ें पसंद हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जो मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। All friends, this is Anand signing out.